स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स मैंने लास्ट वीडियो में आपको पढ़ाया था Meethi saarangi चैप्टर कक्षा दो का पार्ट दस। स्टूडेंट्स आपने अगर वो वीडियो देखी है वेरी गुड, नहीं देखी तो इस जो मैं अब वीडियो शेयर करने जा रही हूँ अभ्यास कार्य की, उस वीडियो को आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए ताकि अभ्यास कार्य दूसरों तक भी पहुँच सके। इस चैप्टर की जो मैंने स्टोरी आपको रीड रीड करके बताई है, स्टोरी की तरह सुनाया है, आप उसे सुन भी सकते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जरूर कर लीजिए। चलिए अब इस कवि, जो पार्ट में जो मैंने पढ़ाया था वो ये था कि एक बाबा था, गांव में आया था और वो सारंगी लेकर आया था, सारंगी बजा रहा था। सारंगी इतनी मीठी थी कि लोगों को बहुत ही आनंद आ रहा था। लेकिन भोला जो था वो क्या था, उसे तो ज्ञान ही नहीं था। तो उसने क्या किया, सारंगी उठाई, चाटी और उसने देखा स्वाद तो आ नहीं रहा, उसने उठा के वो फेंक दी गांव से बाहर। तो ये था हमारा चैप्टर। अब मैं अभ्यास कार्य कराने जा रही हूँ। गांव वाले कहते थे कैसी मीठी सारंगी है, इसका क्या मतलब है? सही बात पर राइट का चिन्ह लगाओ, सही बात पर राइट का निशान लगाओ। सारंगी चखने पर मीठी थी, नहीं। सारंगी से निकलने वाली आवाज़ सुनने में अच्छी लगती थी, राइट, क्यों जो कि उसका संगीत जो गांव वाले सुन रहे थे, जो उसकी संगीत जो था, उसकी धुन थी सारंगी की, वो क्या थी, अच्छी लग रही थी। सारंगी के पास मधुमक्खियाँ, ये तो गलत है। अब तुम समझ गए होगे कि गांव वाले सारंगी को मीठी क्यों कहते थे। अब बताओ कड़वी बात का मतलब क्या होता है? कड़वी बात का मतलब क्या होता है? जो गलत बात होती है, जो जो हमें अच्छी ना लगे, वो क्या होती है? कड़वी बात होती है। अप्रिय बात को हो, कोई हो तो वो हमें कड़वी बात का मतलब होता है अप्रिय बात। भोला ने क्यों सोचा कि सभी झूठ बोल रहे हैं? क्यों? क्योंकि उसने सारंगी उठाई, चाटी, उगेली अपने मुंह में, लेकिन उसे स्वाद नहीं आया। तो उसे संगीत का तो ज्ञान नहीं था, लेकिन उसने चाटने पर उसने बोला कि गांव वाले सभी झूठ बोल रहे हैं। भोला को सारंगी का स्वाद क्यों नहीं आया? क्योंकि उसने चाटा भी था और मुंह में उगेला भी था। भोला ने किस तरह से यह जानने की कोशिश की कि सारंगी मीठी है? कैसे? चाट कर, चाट कर देखा ना उसने, मुंह में, मुंह से जीभ से चाट के देखा है ना। सारंगी वाले ने सारंगी का खोल चढ़ाया और अपने सरहाने रखकर सो गया। सारंगी वाले ने अपनी सारंगी पर क्यों क्यों चढ़ाया होगा? क्यों चढ़ाया होगा? क्योंकि सारंगी पर धूल ना चढ़े, है ना, और कोई ले ना जाए, इसलिए उसने उड़ाया होगा। और किन किन चीज़ों पर खोल चढ़ाया जाता है? आपको देखा घर पे तकिया पे मम्मी खोल चढ़ाती है ना, तकिए पे चढ़ाती हैं, कोई गीता कुरान जो होती है उसके उसको भी कवर करके रखा जाता है खोल चढ़ा के।
अब है गाओ बजाओ, सारंगी, ढोलक, इकतारा, तबला, बांसुरी, शहनाई, डफली, सितार, गिटार, हारमोनियम। ऊपर संगीत के बाजों के नाम लिखे हैं, इनमें से कुछ तार छेड़कर बजाते जा, बजाए जाते हैं और कुछ हाथ से थाप देकर। इनके नाम जगह जगह पर लिखो। तार वाले, थाप वाले और अन्य। तार वाले कौन से हैं? सारंगी, इकतारा, सितार एंड गिटार। थाप वाले ढोलक, डफली, तबला, ढोल। अन्य बांसुरी, शहनाई, हारमोनियम। मैंने इसी से लिए हैं, यहीं से आपको छांट कर लिखने हैं अपनी अभ्यास पुस्तिका में। कुछ नाम बच गए होंगे, उन्हें अन्य के बीच में लिख दो। ऊपर लिखे बाजों को जगह को जगह जगह पर बजाया जाता है। सोच कर लिखो कि इन जगहों पर क्या बजाया जाता है। अब रेलगाड़ी या बस में क्या बजाया जाता होगा? डफली, हम्म, डफली बजाई जाती होगी और ढोल बजाया जाता होगा। रेल रेल में तो आपको पता है ना, गिटार बजाते हुए भी गाते हुए जाते हैं। घर पर किसके, किसी अवसर पर, घर में अवसर होता है तो अगर कीर्तन वगैरह होता है तो आपको पता है कि कीर्तन वगैरह में ढोलक बजाई जाती है, तबला बजाया जाता है, है ना। और भजन कीर्तन में हारमोनियम बजाया जाता है, हारमोनियम बजाया जाता है। और घर पे कोई अवसर हो तो शहनाई बजाई भी जाती है। और भजन कीर्तन में हारमोनियम और तबला, ढोलक। स्कूल में किसी अवसर पर क्या बजाया जाता है? अब स्कूल में तो बच्चे म्यूज़िक भी सीखते हैं। म्यूज़िक में सिखाने के लिए उन्हें सब चीज़ सिखाई जाती है, गिटार, सितार, हारमोनियम, है ना, हर चीज़ म्यूज़िक में सिखाई जाती है। इस कहानी में मिठास की बात है, तुम्हें कौन कौन सी मीठी चीज़ें अच्छी लगती है आपको खुद से करना है। अब नीचे लिखे खाने की चीज़ों को स्वाद के हिसाब से लगाओ। अब ये कुछ चीज़ें दी हुई हैं, आम, मिर्च का अचार, जलेबी, इनको स्वाद के हिसाब से लगाओ। मैंने ये स्वाद के हिसाब से लगाया है। आप इस, तुम इस तालिका में कुछ नाम अपने मन से भी जोड़ सकते हो। आपने देखा मैंने ये कुछ नाम अपने हिसाब से लगाए हैं, आप अपने हिसाब से भी इन्हें जोड़ सकते हैं, कुछ और भी ऐड कर सकते हैं। जैसे आम, शहद, चीनी, दूध है तो मैं इसमें जलेबी भी ऐड कर सकती हूँ, आप भी ऐड कर सकते हो कुछ भी मीठी चीज़। नीचे लिखे शब्दों को बोल कर लिखें। अब बांसुरी है, इसको बोल बोल के आपको पांच बार अपनी नोटबुक में लिखना है। अब नीचे दिए गए शब्दों में चंद्रबिंदु या अंग की बिंदी लगाएं। चांद है, चांद में कौन सी लगती है? चंद्रबिंदु। और चंदन में अंक की बिंदी। मंगलवार और मांगना, मांगना में क्या लगता है? चंद्रबिंदु। सुंदर, सांप में भी चंद्रबिंदु लगती है, झांसी में भी, झंझट में अंक की बिंदी, कंकड़, कांपना, इसमें चंद्रबिंदु लगी। जब भी हम चंद्रबिंदु लगाते हैं ना बच्चों, ये ध्यान रखना चाहिए कि आ की मात्रा के ऊपर चंद्रबिंदु लगता है। और अंधा, आंधी, आंधी में देखो, आंधी में भी हम चंद्रबिंदु आ की मात्रा के ऊपर लगाएंगे। Okay, I hope you understand, आपको समझ आ गया हो तो एक बार फिर से मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि इससे पहले जो वीडियो इस चैप्टर की मैंने डाली हुई है वो आप देख सकें। Thank you.